बहुत समय ऐसी सो, मन में सोच बनती गई, तुलसी से ऐसा होता है, ऐसा होता है, कभी सांप का था नहीं। और फिर दूसरी मैं घटना बताऊं, सेम वही सांप जो परली तरफ जाने का हमारा एक और रास्ता है, वो कमरा जैसा ही बना हुआ है, उसमें सांप था। सो रहे होंगे या मतलब पति पत्नी साथ रह रहे होंगे, तो सांप आते थे यहाँ पे, बहुत सांप।
नमस्कार दोस्तों, Real Life Bharat में आपका स्वागत है। दोस्तों, तुलसा जी हमारे देश में सदैव से भारतीय संस्कृति में पूजनीय रही हैं, लेकिन तुलसा जी तमाम गुण इनके अंदर होने के बावजूद तुलसा जी की जो एक कहानी है वह कहानी सामान्य नहीं है। बहुत कम लोग इस बात को जानते होंगे, जिस घर के अंदर तुलसा जी होती हैं वहाँ आखिर सांप क्यों नहीं आते। इसके पीछे की जो कहानी है वह ना सिर्फ आश्चर्यजनक है बल्कि एक बहुत बड़ी हमारी संस्कृति को बढ़ावा देने वाली है, क्योंकि लोगों को यह मालूम चलना चाहिए, हमारी पीढ़ियों को यह मालूम होना चाहिए कि इसके पीछे कौन सा लॉजिक है। मेरे साथ बातचीत करने के लिए जो मौजूद हैं सामाजिक कार्यकर्ता अतुल शर्मा जी हैं। Atul ma'am, Real Life Bharat में आपका स्वागत है। और ये जो तुलसा जी की जो कहानी है क्या है?
देखिए, हम बहुत छोटे-छोटे थे तो बेसिकली चूँकि देहात से बिलोंग करते हैं तो हमेशा से आ, मतलब हमारे जो पेरेंट्स थे, ख़ास तौर पे मेरी जो मदर थी, तो वो जब भी तुलसी के पास को निकलते तो वो हमेशा कहती थी कि हाथ जोड़ के निकला करो। तो वो जो उनका कहा था हमेशा कि तुलसी जी को प्रणाम करके निकलो और सांप नहीं आएगा और तुम्हें सांप सपने में नहीं दिखेगा, इस तरह की वो बातें हमेशा कहती थी। तो कभी नहीं, मतलब हाँ होगा, ऐसा होगा, हमारे घर में नहीं आता, हमारे घेर में नहीं आता, क्योंकि घेर जंगल में बाहर रहते। फिर बहुत समय ऐसी सो, मन में सोच बनती गई, तुलसी से ऐसा होता है, ऐसा होता है, कभी सांप का था नहीं। लेकिन अभी जब मैंने देखा कि चूँकि हमारे खेत थे घर से पहले, तो सांप आते थे यहाँ पे, बहुत सांप। फिर हमने चारों तरफ आप देख ही रहे,
अच्छा, सांप यहाँ ज़्यादा क्यों, तालाब वगैरह
नहीं, बमी है यहाँ सांप की, क्योंकि ये हमारे खेत हुआ करते थे और कुआं था सामने और उसके बराबर में बमी थी। तो यहाँ हमारे जो इन लॉज भी थे, मतलब मेरी सासू माँ वगैरह भी, वो भी कहती थी कि बमी की तरफ मत जाया करो। आ, उनका कहना था कि सांप शयन कर रहे होंगे, सो रहे होंगे, बड़ी आस्थावान थी, सो रहे होंगे या मतलब पति पत्नी साथ रह रहे होंगे, तो उधर नहीं जाना चाहिए। और अक्सर बच्चे हमारे कभी डरे नहीं सांप से, सांप निकलते थे बाग में हमेशा, बमी से निकले तो बच्चे एक तरफ हो गए, कभी कुछ कहा नहीं, हाथ जोड़ा, नमस्कार करा, अलग हो गए। जब हम यहाँ शिफ्ट किए तो लगा बहुत ज़्यादा, मतलब सांप बराबर लॉन में आते, अक्सर आ जाते, और बरसात में तो बहुत ज़्यादा आ जाते, तो हम मेन गेट हमेशा बंद रखते कि भाई बच्चे हैं घर में तो ये ना आ जाएं।
जी जी।
फिर मुझे वो मुझे अपनी मदर की बात याद आई कि <clears throat> जहाँ तुलसी होती है वहाँ सांप नहीं आते।
मैंने एक दिन ऐसी ही, जब तक वो जीवित थी, मैंने एक दिन उनसे पूछा कि मैंने कहा अम्मा क्यों नहीं आते सांप वहाँ पे? तब उन्होंने कहा बैठ के सुनो कायदे से और फिर पढ़ना, तुम तो पढ़े लिखे बच्चे हो तो पढ़ना चाहिए तुमको। तो उनका कहना ये था कि हरिप्रिया कहते हैं तुलसी को, अगर भाई आपने जाना हो, हरिप्रिया कहते हैं, हरि मतलब विष्णु जी की प्रिया है ये। और विष्णु जी सांप पे शयन करते हैं, वो उनका बिस्तर है एक तरह का, वो उनका आरामदायक बिस्तर है, वो उनका उनको ऊपर से भी ढकते हैं शेषनाग, उनसे, और शेषनाग सभी सर्पों के राजा हैं।
हाँ, शेषनाग, शेषनाग।
तो वो शर्म करते हैं तुलसी की, उनका कहना ये था कि वो शर्म करते हैं कि ये तो हमारे प्रभु की प्रिया हैं, तो हमें इनसे अलग रहना है। और मैं साक्षात आपको बताऊं नितिन जी कि एक बार हम लोग यहाँ बैठे हुए थे, ये मैं नाम नहीं लूँगी, बैठे हुए थे, कोई पत्रकार आए हुए थे और वो एक कुछ बना रहे थे, तो अचानक उन्हें वहाँ से निकला एक सांप और वो वो डर गए, ऐसे खड़ा हुआ, पूरा सांप था, वो एकदम दीवार पे ऐसे चढ़ के इतना ऊंचा खड़ा हो गया और उन्होंने एकदम से बीच में रोक के कहा कि मैडम सांप है, काला सांप था, चमकीला बिल्कुल। तो मैंने कहा डरने की कोई बात नहीं, आप अपना काम शुरू रखो। तो चले गए, सांप निकल गया उधर को, थोड़ा ऐसे हुआ ऐसे हुआ, उस, उस दरवाजे से निकल गया। फिर मैंने ध्यान किया, मैंने इसको कहा लड़के को कि मैंने कहा बेटा यहाँ पे तो तुलसी नहीं लगी हुई है, इसमें तुलसी लगा। उसी दिन हमने तुलसी लगा दी, ये भी एक डेढ़ महीने पुरानी बात है, ज़्यादा नहीं। तुलसी लगा दी और यहाँ से उखाड़ी कुछ वहाँ लगा दी, उसके बाद से हमारे यहाँ कोई सांप नहीं आया। और फिर दूसरी मैं घटना बताऊँ, सेम वही सांप, जो परली तरफ जाने का हमारा एक और रास्ता है, वो कमरा जैसा ही बना हुआ है, उसमें सांप था। तो सांप अंदर नहीं आ रहा था क्योंकि वहाँ भी मैंने तुलसी रखी हुई है, उधर से परले गेट से तो आ गया क्योंकि उधर तुलसी लगी हुई नहीं है, वहाँ से तो आ गया, लेकिन कमरे में आके रुक गया कि आगे तुलसी थी।
जी जी
ये बिल्कुल आंखों देखी और महसूस की हुई बात है। तो मुझे वो बात अपनी मदर की फिर याद आई कि वाकई में हरिप्रिया है और सांप उनका, सांप को लोग कहते हैं, मतलब पुराने लोग कहते हैं कि पूरा एक सिर्फ बोल नहीं सकते वो, बाकी जो मनुष्योचित गुण हैं वो सब सांप में होते हैं, वो सब समझता है, प्यार मोहब्बत गुस्सा नफरत सब चीज़ सांप समझते हैं। बस हमारा, हम जानना नहीं चाहते, हम सोचते हैं कि सांप हमको काट लेगा, काटता नहीं है सांप कभी भी जब तक आप उसे छेड़ते नहीं हैं। तो यही तुलसी की बात है कि जहाँ जिस घर में तुलसी होगी वहाँ सांप कभी नहीं आएगा, कभी भी। और ये फैक्ट है, आप लोग भी इसे चाहे तो इस्तेमाल करके देख सकते हैं, कहीं भी नहीं आएगा, चाहे जंगल में, भरे जंगल में आप अपने इर्द गिर्द लगा के बैठ जाए तो नहीं आएगा सांप बिल्कुल भी। कितने ही सांप में घूमते रहो वो तुलसी को क्रॉस करके नहीं आएंगे। ये सच है।
हाँ, ये एक, ये एक बड़ी अलग बात है कि क्योंकि तुलसा जी को पूजनीय तौर पर ही देखा जाता है और ज़्यादातर लोग यही, यही जानते हैं कि तुलसा जी की पूजा की जाती है, तुलसा जी का विवाह भी होता है। लेकिन ये बात कम लोग जानते हैं कि जिस घर के अंदर, जिस चार दीवारी के अंदर, जिस जगह कोई सार्वजनिक स्थल भी हो या एक जिस तरह से जंगली एरिया हो, वहाँ तुलसा जी होती हैं तो वहाँ कभी सांप प्रवेश नहीं करता, सांप उनके इर्द गिर्द नहीं आता। दोस्तों, इस वीडियो पर आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में आप भी अपनी राय ज़रूर दीजिए।